नमस्ते मैं हूँ आसा आप सभी का स्वागत है आसा का कीचन में आज मैंने बनाया है पंचवटी दाल इसको मिक्स दाल भी कहते हैं तड़का दाल भी कहते हैं यह देखिए कितना अच्छा मैंने बनाया है बीना गरम मसाले के बीना घी बीना बटर और एकदम जटपट से घर लोग में ही बनाया है और रेश्टरॉन जैसा तो आये देख लेते हैं मैंने इसको कैसे बनाया है यहां पर हमने दाल लिया है इसको हमने ढूँ बिछो का था च्हे गंटे के अब जो भी तेल खाते हैं वही डालें मैं सरसो तेल डाल रही हूं तीन चमच तेल को गरम होने देंगे तेल हमारा गरम हो गया है देखिए चुटकी बर हिंग लिया है मैंने आधी छोटी चमच जीरा और एक लाल मिश इसको हम लोग तेल में डाल देंगे इसमें और दो बडा प्यााज लिया था मैंने बारिक काट लिया है अब इसको हम लोग प्याज दाल रहे हो इसको डूल मिश कर लेंगे इसको टीन मिचे तक प्याज भूनेंगे जब तक ब्राउं ना हो जाता है त्युला हमारा मीडियम ही रहेगा हाई ना करे नहीं तो प्याज जल जाएगा इसको हम लोग मीडियम आज पे ही भूनेंगे ताकी प्याज भी मारा बढ़िया सोफ्ट हो जाए बढ़िया कलर आजा इसको ढ़क करें भूनेंगे हमने प्यास को ढख दिया है यह देखिए तिन हरी मिर्च है दस बार लाहसन की कलिया है और आधा इंच अध्रक का टुकड़ा है इसको हम लोग पीश के पेश्ट बना लेंगे प्यास ब्राउन हो गया है अब इसमें हम लोग अपना पेश्ट बनाए थे अध्रक लहसन हरी मिर्च का पेश्ट देखिए हमने बारिक नहीं पीशा है इसको हलका दरदरा पीश लिया है इसको भी एक वी नड़ता भून लेंगे ताकि इसका कच्छा तेस्ट निकल जाए हमारा अध्रक लहसन भी बन्या से भूना गया है देखिए आदी छोटी चमच जीरा और काली मिर्च का पाउडर है और आदी छोटी चमच हल्दी है इसमें लाल मिर्च पाउडर मैं यूज नहीं कर रही हूं लेकिन आप अगर खाते हैं तो आप डाल सकते हैं आप तीखा आप अपने वाने साथ कर सकते हैं इसको हम लोग म हमारा कुकर भी ठंडा हो गया है अब हम अपना दाल भी देखेंगे लेकिन उससे पहले देखिए दो छोटे तमाटर थे मैंने उसको बारी काट लिया है अब यहां पर हम लोग इसको भी डाल देंगे कि अब डाल के भी दो मीनट भूने लिया तक ही तमातर हमारा गल जाए बढ़िया से बढ़िया से मिक्स कर ले उसका बद धब के भूने जल्दी ज़ल जाएगा दाल हमने उबाल लिया है यह देखिए इसमें हमने नमा खल दी मिर्ज कुछ नहीं सिर्फ दाल को हमने उबाला था तिन सीटी लगाया है यह देखिए हमारा दाल बहुत बढ़िया गल गया है इससे ज्यादा सीटी ना लगाया है अगर आपका नहीं गल रहा है तो आप एक सी बुन चुका है, अब हम लोग गैस का फ्लेम बढ़ाएंगे, हाई पे कर देंगे, क्योंकि हम लोग अपना डाल डालने वाले हैं, डाल का कुछ पानी मैंने निकाल लिया है, आप देख लें, फिर जो रुवत पड़ेगा तो हम उसको डालेंगे, आप देख लें, आप कितना पता डालने का जरूरत नहीं है, अब इसमें हम लोग अपना बॉइल किया हुआ दाल डालेंगे, डाल के साथ ही मिलता है यह वाला मसाला, अब जहां पर दाल का पैकेट लिजेगा, आपको दाल के साथ ही मिलता है, हम यह वाला मसाला भी इसमें आड करेंगे, आपके दाल क कॉंटेटी के हिसाप से प्राक्ट मिलता है उसको पुर्ण डाल दिया मैंने देखिए और स्वादनजा नमक अब सारी चीजों को लो बढ़ियां से मिंक्स करेंगे चुला हमारा हाई फ्लैम पर है मिक्स कर लिए मैं दाल से मिक्स करें में ंव इसे पिर लो DAVID कर देंगे कुरा हमारा खिस तीन से चाया नाइक के लिए ड ख ढ सब दिल गए तिसे कमारे मलेते बढ़ियाँ में दाल से नमक्रीге कि इसमारस भी गया है hypothetical सीद्नल से मिक्स भूड़明 vive बनके रेडी हो गया है अब इसको हम लोग धाबा इस्टाइल कैसे बनाएंगे यह हमारे पुरी दाल बनाने की प्रोसेस थी हम लोग दाल ऐसे ही बनाएंगे लेकिन इसको हम लोग एक अलग सा लुक देंगे जो धाबा में आपकी रेस्टोरेंट में होता है उसके लिए मैंन देखिए मैं इतना गाढ़ा बना रही हूँ आप चाहाए तो थोड़ा अगर पानी आप आड़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं लेकिन इतना परफेक्ट है इसको आप बंद भी कर सकते हैं अगर आप इसको और थीक करना चाहतेтории TO कर सकते हैं कच्छी हमारा गरम है इसमें डालेंगे हमनों थुड़ा सा ओयल आप यहाँ पर घी का भी इस्तमाल कर सकते हैं घी में अगर यह तड़का लगाएंगे तो और अच्छा लगेगा इसको हमनों तेल को भी बढ़ियां से गरम कर लेंगे अपना डाल का फकर हटाएंगे तेल हमारा गरम हो गया है इसको गया से हटाके ही इसमें लालमीर्च डालें यह देखिया आधी छोटी चमस्च हमने लालमीर्च लिया है पाउडर इसको आशा हम लोग इससे डाल देंगे, डाल के इसको आधे मिनिट के लिए धग देंगे और चुला को बंद कर देंगे, एक मिनिट हो गया है, देख लेते हैं, देखिए हमारा दाल का कलर कितना मढिया आ गया है, एह हमारी डाल बनके रेडी है, अगर मेरी करने से आपको मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले मिलेगी देखने थैंक यू